हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज का इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ Dhani Card का जो लिमिट है उस लिमिट को बैंक में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मेरा यहाँ पे देख पा रहे हैं छः सौ अड़तीस रुपये अभी अवेलेबल बैलेंस है। इस बैलेंस को बैंक में ट्रांसफ़र करके आप लोगों को दिखाएंगे बहुत आसान तरीके से। अगर आप चाहते हैं आपका बैंक में ट्रांसफ़र करना Dhani Card का limit को, तो ये वीडियो पहले से लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Dhani Card का limit को बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम है एरोन पे प्रो। याद रखिए एरोन पे प्रो, एरोन पे और एक एप्लीकेशन है, ठीक है। इसको पहले इंस्टॉल कर ले। इसे फोर पॉइंट नाइन का रेटिंग है और टेन प्लस टेन के प्लस डाउनलोड है, ठीक है। वो पहले देख ले, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उससे भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाने के बाद इसको ओपन करें। ओपन करते इस तरह का इंटरफेस दिखेगा आपको। उसके बाद नेक्स्ट करें, कंटिन्यू करें। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर यहाँ देना है, ठीक है। उसका बाद गो है, गो पे क्लिक करना है। आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे देना है। उसके बाद इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा। ऊपर में फुल नेम देना है, उसका नीचे ईमेल एड्रेस देना है, उसका नीचे रेफरल मोबाइल नंबर देना है। अगर किसी का नहीं है तो मेरा रेफरल जो मोबाइल नंबर है वो दे सकते हैं, ठीक है। वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद एरो है, एरो पे क्लिक करना है। उसके बाद होम पेज पे लॉगिन हो जाइएगा। देख पा रहे होम पेज कैसा है, ठीक है। इसके बाद थ्री जो लेफ्ट साइड में थ्री लाइन जैसा है तो टू लाइन है, वहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे my account पे जाना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं के वाई सी अपडेट का एक ऑप्शन है, आपको के वाई सी अपडेट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको के वाई सी अपडेट करना है। यहाँ पे ऊपर में है मिनिमम के वाई सी, नीचे है मैक्सिमम के Y C. Minimum K Y C करने के लिए आपको वोटर कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड में से एक लगेगा, ठीक है। एक देने से आपका मिनिमम के वाई सी हो जाएगा। तो हम यहाँ पैन कार्ड दे देते हैं। पैन कार्ड नंबर देने के बाद नीचे में सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक करें। सबमिट करते ही सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा आपका। उसके बाद बैक करते हैं। बैक करने के बाद अब करते हैं maximum K Y C. Maximum K Y C करने के लिए आपका आधार कार्ड वेरिफिकेशन आपको करना होगा। यहाँ पे आपका आधार नंबर देना है, उसका नीचे सबमिट है, सबमिट पर फिर क्लिक करना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी के यहाँ पर देना है, उसके बाद सबमिट करना है। मेरा ओटीपी आ चुका है, हम ओटीपी देते हैं। उसे सबमिट है, सबमिट में क्लिक करते हैं। उसके बाद देख पा रहे हैं सक्सेसफुली वेरीफाइड हो गया है, मेरा फुल केवाईसी हो गया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं मिनिमम केवाईसी और मैक्सिमम केवाईसी दोनों सक्सेसफुली वेरीफाइड हो गया है। केवाईसी वेरीफाई सक्सेसफुली हो जाने के बाद आपको होम पेज पे आ जाना है। अब आप लोग दिखाते हैं Dhani Card का limit को बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करना है। इसके लिए ऐड मनी टू वॉलेट का एक ऑप्शन है, देख पा रहे हैं लेफ्ट में ऐड मनी टू वॉलेट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बैलेंस देना है जितना आपको ट्रांसफ़र करना है। मेरा छः सौ रुपये था इसलिए छः सौ रुपये यहाँ दे रहे हैं। इसको हम पहले ऐड मनी करना पड़ेगा, ठीक है।
ऐड है नीचे, ऐड पे आप क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर देना है, उसके नीचे ईमेल आईडी जो दिए हैं वो ईमेल आईडी यहाँ दे देना है। उसे प्रोसीड है नीचे, प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद पेमेंट का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको कार्ड को सेलेक्ट करना है। उसके बाद कार्ड का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको ऐड अनदर कार्ड का एक ऑप्शन मिलेगा। ऐड अनदर कार्ड पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको Dhani Onefreedom Card का नंबर देना है, एक्सपायरी डेट देना है, कार्ड होल्डर नेम देना है, उसका सीवीवी देना है। पूरा कार्ड डिटेल्स फिल हो जाने के बाद नीचे पे का ऑप्शन है, पे पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे थोड़ा वेट करना है, आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे देना है। मेरा ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ पे देते हैं, उसका सबमिट करते हैं। सबमिट करते ही ऐड मनी सक्सेसफुली हो चुका है, हो चुका है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ इसका डन कर देना है। मेरा एरोन पे में ऐड मनी हो चुका है। एरोन पे का ऐड मनी देखने के लिए टू लाइन पे क्लिक करना है, माई अकाउंट पे जाना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा छः सौ रुपया करेंट बैलेंस में है। ठीक है, इस तरह आप आपका ऐड मनी बैलेंस देख सकते हैं। अब दिखाते हैं बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करना है। बैंक में ट्रांसफ़र करने के लिए दो ऑप्शन है, send money to bank account, scan any Q R code and pay. अगर आपको scan any Q R code में करना है तो आपका फ़ोनपे या पेटीएम तो होगा, उसका जो क्यू आर कोड है उसको पहले स्क्रीनशॉट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, स्कैन एनी क्यू आर में आपको क्लिक करना है। यहाँ पे राइट में देखिएगा गैलरी का एक ऑप्शन है, गैलरी के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसका जो क्यू आर कोड अभी आप स्क्रीनशॉट किए उसको क्लिक कर लेना है। हम फ़ोनपे का भी किए, हम फ़ोनपे को यहाँ पे भेजना है, उस क्यू आर कोड में मुझे ट्रांसफ़र करना है। यहाँ पे जितना ट्रांसफ़र करना है वो देना है। मुझे अभी फिलहाल दो सौ रुपये करना है। उसके बाद पे नाउ है, पे नाउ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट मांग रहा है, यहाँ फिंगरप्रिंट दे देना है। यहाँ पे प्लीज़ वेट, थोड़ा सा यहाँ वेट कर लेना है। आप देख पा रहे हैं मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। नीचे देख पा रहे हैं ओपनिंग बैलेंस, मतलब टोटल बैलेंस था मेरा छः सौ रुपया, ट्रांजैक्शन अमाउंट है छः दो सौ रुपया और चार्ज मेरा छः रुपये कटा है। अब याद रखिएगा तीन रुपया चार्ज यहाँ पे कटेगा, तीन परसेंट यहाँ पे चार्ज कटेगा। ठीक है, इस तरह से आप बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत आसान से। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक जरूर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।